Hello friends, welcome again on my channel. दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए python का एक और नया वीडियो। और आज के वीडियो में हम एक प्रोग्राम बनाकर देखेंगे जिसमें हम हमने अभी तक जितने भी हमने कॉन्सेप्ट सीखे हैं अपने python में, उन सभी को यूज करके हम एक प्रोग्राम बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, हमारा जो motive है वो ये नहीं है कि हमें सिर्फ python के कॉन्सेप्ट सीखने हैं, हम ये भी चाहते हैं कि हम उन कॉन्सेप्ट्स को कैसे यूज करते हैं, उनका कैसे प्रैक्टिकल यूज कर सकते हैं किसी भी एक एप्लीकेशन को डेवलप करने के लिए। तो आज की वीडियो में हम क्या करेंगे, एक छोटी सी एप्लीकेशन डेवलप करेंगे जो कि रेस्टोरेंट में से जो भी कस्टमर जो भी ऑर्डर करता है उसके अकॉर्डिंग वो उसका बिल कैलकुलेट हमें करके देगा कि आपका सबसे पहले वो कस्टमर से इनपुट मांगेगा कि आपको आपका ऑर्डर क्या क्या है, तो उस ऑर्डर के कंप्लीट होने के बाद वो कस्टमर को डिस्प्ले करवाएगा उसके ऑर्डर के अकॉर्डिंग कि आपका बिल इतना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए अभी इसमें हम वो ही कॉन्सेप्ट्स को, उन्हीं सभी चीज़ों को हम यूज़ करेंगे जो अभी तक हमने अपने वीडियोस में की हैं। उन वीडियो उन कॉन्सेप्ट्स का हम इसमें कोई भी यूज़ नहीं करेंगे जो हमने अभी तक नहीं किए हैं। ये सिर्फ एक बेसिक सी एप्लीकेशन है जो हमें बिल कैलकुलेट करके देगी। तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक फाइल को क्रिएट करेंगे। Let's say इसको मैं डेस्कटॉप पे ही सेव कर लूँगा। हम बिल कैलकुलेट कर रहे हैं रेस्टोरेंट्स का, सो इसलिए हम इसमें सिंपल इसका नेम लिखेंगे बिलिंग डॉट पी वाई। ठीक है जी। तो सबसे पहले क्या होगा, यूजर आएगा एक मशीन में अपना ऑर्डर देगा। तो सबसे पहले क्या करेंगे, एक मशीन में सिंपली हम रेस्टोरेंट का नेम वगैरह डिस्प्ले करवा सकते हैं कि welcome to, आगे हमारे रेस्टोरेंट का नाम कुछ भी। तो सिंपल हम लिखेंगे let's say हमारे रेस्टोरेंट का welcome to, कुछ भी लिख लो आप रेस्टोरेंट का नाम। मैं लिख रहा हूँ शान पंजाब, मैं पंजाब से हूँ तो मैं पंजाब का ही लिखूंगा ऑब्वियसली, शान पंजाब ढाबा। ठीक है, शान पंजाब ढाबा, आप कुछ भी लिख सकते हो अपने हिसाब से। तो ये तो हमारा मैसेज हो गया, सबसे पहले मैसेज आएगा। तो उसके लिए हम आ, सबसे हमें क्या करना होगा, हमें एक्चुअली कस्टमर का जो भी वो ऑर्डर देगा उसके अकॉर्डिंग उसके प्राइस को सम करके, आइटम्स के प्राइस को सम करके हम उसको रिटर्न करवाएंगे कि आपका इतना बिल हुआ। तो उसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, सम को कैलकुलेट करने के लिए हम एक वेरिएबल लेंगे which is सम, और उसको स्टार्टिंग इनिशियली जीरो से इनिशियलाइज करवा देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, हमें अभी जो हमारे रेस्टोरेंट में जो भी डिशेज होंगी और उनके प्राइस होंगे वो हमें लिखने होंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम एक डिक्शनरी का यूज करेंगे। डिक्शनरी में हम क्या करेंगे, डिक्शनरी में हम क्या करेंगे, जो भी हमारी आइटम्स होंगी उनको हम एज अ की यूज करेंगे और जो भी हमारी आइटम्स का जो भी प्राइस होगा उसको हम एज अ वैल्यू यूज करेंगे। तो let's say अभी हमारा पंजाबी ढाबा है तो हम इसमें पंजाबी आइटम्स ही रखेंगे। Let's say साग, ठीक है जी, साग की जो भी साग का let's say price है हमारा टू हंड्रेड। तो इसमें हम क्या करेंगे, साग को एज ए की यूज करेंगे और जो उसका प्राइस है उसको एज ए वैल्यू यूज करेंगे। ठीक है, ऐसे हम ऐसे हम एक छोटा सा मेन्यू अपना रेडी कर लेंगे, छोटा सा मेन्यू रेडी कर लेंगे। Let's say next next जो हमारी आइटम होगी वो होगी let's say paneer paneer tikka. ठीक है जी, पनीर टिक्का। आइटम्स के नेम सुन के आ, आपके मुंह में पानी आ रहा होगा, मेरे तो आ रहा है। अगर आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में बताओ आ रहा है कि नहीं आ रहा है। आ रहा तो होगा, ये तो पक्का है। ठीक है जी, नेक्स्ट हमारी आइटम होगी, कुछ भी ले लो, पनीर टिक्का हो गया, साग हो गया, let's say लस्सी, सभी पंजाबी आइटम्स रखेंगे हम इसमें। ठीक है, लस्सी let's say fifty rupees. और और आइटम हम क्या रखें इसमें, चलो कुछ और भी रख लेते हैं। Let's say noodles. ठीक है जी, नूडल्स हैं हमारे हंड्रेड रुपीज़ के। और और क्या रखें इसमें, और क्या होता है, let's say mix veg रख लो, कोई नेम रख लो, या दाल मखनी रख लो, दाल मखनी रख लेते हैं, दाल मखनी। ठीक है जी, दाल मखनी का जो प्राइस है वो है वन फिफ्टी। तो ये हमारी आइटम्स होगी, हम सिंपल सा रखेंगे। आप इसको जितना भी इसमें आइटम्स ऐड करनी हो आप उस हिसाब से कर सकते हो। हम इसको सिंपल सा ही रखेंगे। हमारा बेसिकली क्या हमारा एम है कि हमें सिंपली कॉन्सेप्ट को प्रैक्टिकली यूज कर, करना सीखना है कि हम कॉन्सेप्ट जो हम सीख रहे हैं उनको हम प्रैक्टिकली कैसे यूज कर सकते हैं। तो ये हमारा मेन्यू रेडी हो गया। अब हम क्या करेंगे, अब हम यूजर से वो क्या करेगा, यूजर इनपुट करेगा कि मुझे ये ये आइटम चाहिए। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम ना एक यहाँ पे एक लिस्ट रेडी रखेंगे, लिस्ट तैयार करेंगे कि जिसमें हमारे सभी आइटम्स होंगे। जो हमने आइटम्स इस डिक्शनरी में रखे हैं उनको हम एक लिस्ट में चेंज करके एक लिस्ट में सेव रखेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपल लिस्ट को लिस्ट में चेंज करने के लिए हमें सिर्फ कीज को चेंज करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, डिक्शनरी की जो भी कीज हैं हमारी वो फेच कर लेंगे, क्योंकि कीज को जो हमारी कीज हैं वो आइटम्स हैं, तो उन आइटम्स को हम फेच करेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हमने डिक्ट कीज मेथड का यूज किया था, डिक्ट डॉट कीज।
ये सभी मेथड्स जो भी मैंने इसमें यूज़ किए हैं मैंने अपने वीडियोस में ऑलरेडी कवर करके रखे हैं। अगर आपने मेरे वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप सबसे पहले मेरे python के ट्यूटोरियल्स देख लें, फिर आपको इसको समझने में आसानी होगी। तो कीज़, यहाँ पे हम सभी कीज़ को फैच कर रहे हैं। हमारी डिक्शनरी की जो भी कीज़ है उसको लिस्ट में कन्वर्ट करके एल एस टी नाम का हमारा वेरिएबल है उसमें सेव कर रहे हैं। इसमें हमारी सभी जो कीज़ होंगी वो आ जाएंगी। इसको हम सिंपल अभी करके देखते हैं, इसको इसकी कीज़ जो है उस उनको प्रिंट करवा के देखते हैं कि हमारा अभी ये सक्सेसफुली चल रहा है, मतलब कि हमारे पास जो भी हमारी कीज़ हैं, जो हमारी आइटम्स का नेम है वो हमारा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। चलिए इसको रन करके देखते हैं। हाँ, तो ये फ्रेंड्स देखिए, ये हमारे पास हमारी जो भी कीज़ हैं, आइटम्स हैं, वो हमारे पास फैच हो रही हैं। अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक लूप चलाएंगे वाइल ट्रू। ठीक है जी, ट्रू का मतलब कि इन्फिनिटी तक हमारी लूप चलेगी जब तक हम इसको ब्रेक नहीं करते। ब्रेक हम कैसे करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा। तो इसमें हम क्या करेंगे, हमारी लूप चलेगी, उसमें हम सबसे पहले क्या करेंगे, हर बार जब भी यूजर एक वैल्यू को एंटर करेगा उसको मेन्यू सारा दिखाई देगा कि इस इस आइटम का इतना इतना प्राइस है। तो यहाँ पे हम सिंपल लिखेंगे, let's say हमारा साग है, साग, यहाँ पे हम ब्रैकेट्स में इसका प्राइस डिस्प्ले करवा देंगे। ठीक है जी, साग जो है हमारा टू हंड्रेड रुपीज़ का है। ऐसे हम सभी आइटम्स को प्रिंट करवा लेंगे। हमारे पास कितने आइटम्स हैं, one two three four and five, मतलब फाइव बार हम इसको, फाइव आइटम्स हैं हमारे पास, तो हम फाइव आइटम्स को यहाँ पे उनका रेट लिस्ट और आइटम्स का नेम हम प्रिंट करवा करवा देंगे। ठीक है जी, सेकंड आइटम है हमारी पनीर टिक्का, तो यहाँ पे हम लिखेंगे पनीर टिक्का। पनीर टिक्का की हमारी कॉस्ट कितनी है, टू फिफ्टी। ठीक है जी, नेक्स्ट है हमारे पास लस्सी, यहाँ पे हम लिखेंगे लस्सी, लस्सी की कॉस्ट है हमारी फिफ्टी रुपीज़। ठीक है जी, नेक्स्ट है हमारे पास नूडल्स, नूडल्स का प्राइस है हमारा हंड्रेड रुपीज़ और लास्ट में हमारी दाल मखनी। ठीक है जी, दाल मखनी, दा, दाल मखनी का हमारा प्राइस है वन फिफ्टी। अभी ये यूज़र को प्राइस दिखेगा जब आ, जब भी वो ऑर्डर करेगा। तो ये हमारा हो गया। अब हम क्या करेंगे, अब हमें जब यूज़र का ऑर्डर कंप्लीट हो जाएगा तो हम उसको एक यहाँ पे एक और ऑप्शन देंगे कि अगर आपका ऑर्डर डन हो चुका है तो आप कोई की प्रेस करिए। Let's say हम जाते हैं एग्जिट, एग्जिट के लिए वो ई की प्रेस करेगा। तो यहाँ पे हम यहाँ पे यूजर को मैसेज प्रिंट कराएंगे कि प्रेस ई फॉर, ये क्या हो गया, प्रेस, यहाँ पे लिखेंगे प्रेस ई फॉर एग्जिट। ठीक है जी, प्रेस ई फॉर एग्जिट, मतलब कि जब यूजर का ऑर्डर डन हो जाएगा तो वो ई की को प्रेस कर देगा। तो हमारी जो की, अब हम इसमें आगे कंडीशन लगाएंगे कि अगर वो ई को प्रेस करे तो हमारी लूप से वो बाहर आ जाए। उसके लिए हम ब्रेक स्टेटमेंट का यूज करेंगे, वो भी मैंने अपनी वीडियो में कवर करके रखी है। तो चलिए अब हम क्या करेंगे, अब ये यूजर को सारा मेन्यू डिस्प्ले हो जाएगा। अब हम यूजर से इनपुट लेंगे, तो उसके लिए हम सिंपल एक वेरिएबल बनाएंगे ऑर्डर, और यहाँ इसमें यूजर से इनपुट लेंगे और यूजर को मैसेज पास कराएंगे कि यहाँ पे लिखेंगे enter your order. Okay, enter your order. तो जो भी यूजर इनमें से आइटम का नेम एंटर करेगा, let's say user ने साग एंटर किया तो ऑर्डर में साग आ जाएगा। तो हम उसका कैसे फैच करेंगे, साग की जो कॉस्ट है उसको कैसे फैच करेंगे, तो हम यहाँ पे लिखेंगे if order in L S T, मतलब कि जो यूजर ने एंटर किया है अगर तो वो एल एस टी में है। एल एस टी में हमारे पास क्या है, जो हमने कीज की वैल्यू को फैच किया था वो सभी कीज हमारे पास एल एस टी में है। तो हम क्या लिखेंगे, अगर यूजर ने जो भी एंटर किया अगर वो एल एस टी में है, मतलब अगर वो मेन्यू हम आइटम हमारे मेन्यू में है, लिस्ट में है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सिंपल सम की वैल्यू को अपडेट कर देंगे। हम लिखेंगे sum is equal to sum plus, यहाँ पे लिखेंगे डिक्ट ऑफ ऑर्डर। अब ऑर्डर में डिक्ट में हम मैंने आपको डिक्शनरी के वीडियो में बताया था कि हम कैसे डिक्शनरी की वैल्यूज को असेस करते हैं। हम लिखते हैं सिंपली डिक्शनरी का नाम और ब्रेसेस में, स्क्वायर ब्रेसेस में हम उस की को पास करते हैं और हमारे पास वैल्यू उसकी फैच होके आ जाती है। अगर आपको डिक्शनरी में डाउट हो तो आप मेरा डिक्शनरी का ट्यूटोरियल भी देख सकते हो, मैंने उसमें डिक्शनरी की कंप्लीट वर्किंग ऑलरेडी समझा के रखी है कि कैसे डिक्शनरी वर्क करती है। हम यहाँ पे लिखेंगे सम प्लस, अभी सम में हमारे पास क्या है, जीरो है, तो जीरो प्लस यहाँ पे अगर यूजर ने साग एंटर किया तो यहाँ पे आएगा डिक्ट और डिक्ट या ऑर्डर की जगह साग आ जाएगा। तो डिक्ट साग, साग की जो कॉस्ट है, जो वैल्यू है वो क्या है, टू हंड्रेड, तो यहाँ पे बेसिकली टू हंड्रेड आ जाएगा। डिक्ट ऑफ साग, तो उसकी वैल्यू क्या है, टू हंड्रेड, यहाँ पे टू हंड्रेड आ जाएगा। तो सम में क्या होगा, सम प्लस टू हंड्रेड, तो सम में टू हंड्रेड आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ऐसे अगर यूजर कुछ और एंटर करता है जो हमारे मेन्यू में नहीं है, अगर मैं लिखूं नहीं, सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो यूजर ने एंटर किया है मतलब यूजर का ऑर्डर डन हो गया, तो हम क्या करेंगे, यूजर से बोलेंगे कि अब यूजर ई की को प्रेस करेगा, तो उस, उसके लिए हम क्या लिखेंगे, एल्स if order, Else if order is equal to is equal to E, अगर तो यूजर ने ई प्रेस की है इसका मतलब क्या है, उसका जो ऑर्डर है वो डन हो चुका है, तो यहाँ पे क्या हो, ब्रेक हो जाए, मतलब कि हम लूप से बाहर आ जाएं। ठीक है जी। और अगर यूजर ने कोई और आइटम एंटर कर दी जो हमारे मेन्यू में नहीं है, तो हम एक यूजर को मैसेज प्रिंट करवा देंगे कि please enter right item. Alright, यहाँ पे लिखेंगे एंटर राइट आइटम। तो सबसे पहले तो जो अगर तो यूजर ने सही आइटम एंटर की तो हमारी if statement चल जाएगी और जो उसकी कॉस्ट है वो सम में आ जाएगी। अगर यूजर ने ई प्रेस की तो इसका मतलब कि उसका ऑर्डर डन हो चुका है और हम लूप से एग्जिट हो जाएंगे। लेकिन अगर यूजर ने कुछ और, मतलब अगर ई भी नहीं प्रेस की और जो उसने आइटम प्रेस की है, आइटम एंटर की है वो ऑर्डर में भी नहीं है, तो इसका मतलब उसने रॉन्ग आइटम एंटर की है, तो उसको हम ये मैसेज डिस्प्ले करवा देंगे कि एंटर राइट आइटम। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हमारा हो चुका है। अब हम लास्ट में क्या करेंगे, यूजर को सिंपल जब यूजर एग्जिट कर जाएगा, उसका ऑर्डर डन हो जाएगा, तो हम सिंपल उसको यहाँ पे मैसेज प्रिंट करवा देंगे कि यूअर, ठीक है जी, your total bill is equal to, यहाँ पे हम सम को प्रिंट करवा देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए हमारा प्रोग्राम डन हो चुका है। इसको रन करके देखते हैं कि ये सही से वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। चलिए फ्रेंड्स, हमने इसको रन किया तो ये देखिए हमें हमारा जो मेन्यू है वो डिस्प्ले हो रहा है। सबसे पहले हमारे मैसेज डिस्प्ले हो रहा है welcome to Shan Punjab dhaba, उसके बाद हमें मेन्यू डिस्प्ले हो रहा है। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम आइटम का एंटर नेम एंटर करेंगे। लेट से हमें पनीर और पनीर टिक्का ऑर्डर करना है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे सिंपल पनीर टिक्का। ठीक है, पनीर टिक्का करके हमने एंटर किया। उसके बाद ये दोबारा से हमें मेन्यू डिस्प्ले करवा रहा है और यहाँ पे हमें दोबारा से एंटर your order, दोबारा से न्यू ऑर्डर एंटर करने के लिए बोल रहा है। अब हम लेट से यहाँ पे लस्सी ऑर्डर करना चाहते हैं, तो हम यहाँ पे लिखेंगे lassi, enter your order lassi. अब हमने क्या किया, तो पनीर टिक्का किया जो कि टू फिफ्टी रुपीज़ का है, उसके बाद लस्सी की जो फिफ्टी रुपीज़ की है। अब हम क्या करेंगे, हमारा ऑर्डर डन हो चुका है। यहाँ पे हम एग्जिट करने के लिए ई को प्रेस करेंगे। जब हम ई को प्रेस करेंगे तो ये देखिए हमारा जो टोटल बिल है वो थ्री हंड्रेड रुपीज़ हमें डिस्प्ले हो रहा है, क्योंकि ढाई सौ का हमने पनीर टिक्का किया था और फिफ्टी रुपीज़ की हमने लस्सी की थी, तो हमारा जो टोटल बिल है वो थ्री हंड्रेड रुपीज़ हमें डिस्प्ले हो रहा है। अब लेट से हम इसको दोबारा से रन करके देखते हैं। अभी हम क्या करेंगे, हम एक ऐसी आइटम को एंटर करेंगे जो हमारे मेन्यू में नहीं है। Let's say हम यहाँ पे कुछ और एंटर करें, let's say Manchurian, ठीक है, हमने मंचूरियन ऑर्डर किया तो ये हमें डिस्प्ले यहाँ पे करवा रहा है एंटर राइट आइटम, ठीक है, और दोबारा से मेन्यू हमें डिस्प्ले करवा रहा है, मतलब कि जो हमने एंटर किया वो हमारे मेन्यू में नहीं है, इसलिए ये हमें यहाँ पे मैसेज डिस्प्ले करा रहा है enter you sorry enter right item, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसको एक बारी सही से सही आइटम दोबारा से हम रन करके दे रहे हैं। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे यहाँ पे नूडल्स, हमने नूडल्स ऑर्डर किए। अब हमें हमारी जो आइटम है वो ठीक है, इसलिए हमें कोई मैसेज डिस्प्ले नहीं हो रहा। उसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट आइटम ऑर्डर कर रहे हैं दाल मखनी। यहाँ पे हमने लिखा दाल मखनी, सॉरी मखनी मखनी, ठीक है जी, दाल मखनी। तो और अब हम हमारा ऑर्डर डन हो चुका है, हम ई को प्रेस करेंगे और ये देखिए हमारा जो टोटल बिल है वो टू फिफ्टी रुपीज़ हमें डिस्प्ले हो रहा है, which is dal makhani जो है वो वन फिफ्टी रुपीज़ की है और नूडल्स हैं जो वो हंड्रेड रुपीज़ के हैं। तो फ्रेंड्स ये था हमारा छोटा सा प्रोग्राम जिसको जिसके थ्रू हमने एक छोटी सी एप्लीकेशन बिल्ड की है, जिसके थ्रू हम रेस्टोरेंट में बिल को कैलकुलेट कर सकते हैं कस्टमर के ऑर्डर के अकॉर्डिंग। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, सीखते रहिए और सिखाते रहिए। Thank you for watching.